अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Learning with Xee। आज हमारा लेसन थर्टीन लेसन से स्टार्ट हो रहा है। आई होप कि प्रीवियस लेक्चर्स आपको समझ आ गए होंगे। अभी तक हमने वन टू ट्वेल्व लेसन्स की वीडियोस मैंने आपके साथ शेयर की हैं। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता तो जिस तरह मैं आपको हर एक वीडियो में कहती हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं या बता सकते हैं, ताकि मैं जो हूँ वो दोबारा उस पर वीडियो बनाऊँ या आपको और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड ऑल्सो शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो ये वाला जो लेसन है वो models of second language learning का है। हम बेसिकली जो है वो सेकंड लैंग्वेज Acquisition ही पढ़ रहे हैं कि किस तरह से हम लैंग्वेज को जो है वो सेकंड लैंग्वेज को लर्न करते हैं, फ़र्स्ट लैंग्वेज क्या है, सेकंड लैंग्वेज क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसी जो कोर्स है उसमें आ जाती हैं। तो फर्स्ट इसका टॉपिक है, ठीक है, 75 टू 79 तक इसके जो हैं वो टॉपिक इस लेसन में डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है। प्रोसेसिंग अप्रोचेज़ है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल्स हैं, ठीक है, कुछ मॉडल्स को डिस्कस करेंगे इस लेसन में, मैकलॉफलिन का और एडरसन्स का, ठीक है, ये इनके मॉडल्स हम डिस्कस करेंगे, इनके अकॉर्डिंग देखने की कोशिश करेंगे कि क्या वो कहना चाह रहे हैं सेकेंड लैंग्वेज Acquisition के लिए या फिर लर्निंग के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। Processing approaches are interested in how brain's processing mechanism deal with second language. Processing क्या है? जिस तरह से हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा कि प्रोसेसिंग होता है कि किस तरह से हमारे माइंड में प्रोसेस किया जा रहा है लैंग्वेज को, हम किस तरह से सीख रहे हैं, हम किस तरह से लर्न कर रहे हैं और फिर हम जो है एक रिस्पॉन्स दे रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो प्रोसेसिंग में आ जाएंगी जो हमारे माइंड में होती हैं, जो हमारे ब्रेन में हो रही होती हैं, ठीक है। अब इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच और सेकंड होती है प्रोसेबिलिटी थ्योरी। तो फर्स्ट पे है इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच। अब इसमें देख लेते हैं कि क्या कहने का मतलब है इसका। Investigate how different memory stores. अब इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच का क्या मतलब है, ये इन्वेस्टिगेट करता है कि किस तरह से मेमोरी जो हम लोग सीख रहे हैं लैंग्वेज उसको स्टोर किया जाता है, उसकी मेमोरी को स्टोर किया जाता है अपने माइंड में। तो एक शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है जो हम कुछ देर के लिए याद रखते हैं, एक लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है जो हम कई सालों तक याद रखते हैं, ठीक है। Deal with second language information and how this information is automate automatized and restructured. तो बेसिकली इसका क्या मतलब है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग का नाम से ही जाहिर हो रहा है कि हम इसमें इंफॉर्मेशन को, जो हम इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं, जो लैंग्वेज को लर्न करते हैं, उसको किस तरह से स्टोर किया जाता है, बेसिकली अपने माइंड में, ब्रेन में किस तरह से उसको प्रोसेस किया जाता है।
ठीक है। और सेकंड पे क्या है, प्रोसेबिलिटी थ्योरी। अब इसमें क्या है, looks more specifically at processing demands made by various formal aspect of second language. अब इसमें जो सारा प्रोसेसिंग की चीज़ है ना, जो स्टेजेस हैं, जो एस्पेक्ट्स हैं, जिनको देखते हुए या इनके साथ हम गुजरते हैं, लैंग्वेज को सीखते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो सेकंड पॉइंट में आती हैं, जिसमें हमारा लर्निंग आता है, हमारा टीचिंग आता है, हमारा स्ट्रक्चर आता है, ठीक है। जो भी चीज़ें हम ब्रेन में अपने रखते हैं, स्टोर कर लिया और फिर हम उसको जो है वो लर्न कर रहे हैं, लैंग्वेज को टीच किस तरह से की जा रही है लैंग्वेज, ठीक है, उसके स्ट्रक्चर को किस तरह से हम देख रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें, ये जो प्रोसेस है वो हमारा प्रोसेबिलिटी थ्योरी में आता है। आगे क्या है, टू इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल्स। अब यहाँ पे दो मॉडल्स का यहाँ पे जो है ना वो आपको कंसेप्ट दिया गया है। सबसे पहला है McLaughlin information processing theory model sorry, उसके बाद Alderson active control of thought. अब सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं मैकलॉफलिन मॉडल को, ठीक है। अब humans are viewed as autonomous and active. अब इसका क्या मतलब है, this is the model of language learning. Basically ये जो मॉडल है मैकलॉफलिन का, इसमें लैंग्वेज लर्निंग को लर्निंग को देखा जाता है कि किस तरह से लैंग्वेज को लर्न किया जाता है। इसका जो मेन फोकस होता है वो लर्निंग के ऊपर होता है, ठीक है। It argues that learning and language second language involves moving from control to automatic processing by practice. अब इसमें क्या है, कंट्रोल टू ऑटोमेटिक प्रोसेस की तरफ जो है ना वो लैंग्वेज को मूव किया जाता है, सेकेंड लैंग्वेज को मूव किया जाता है प्रैक्टिस के साथ। तो इसका फोकस क्या हुआ, प्रैक्टिस के ऊपर, ठीक है, कि किस तरह से लर्न की जा रही है लैंग्वेज, किस तरह से प्रैक्टिस की जा रही है उस सेकेंड लैंग्वेज की, ठीक है। कंट्रोल टू ऑटोमेटिक की तरफ जो है ना वो लैंग्वेज को मूव किया जा रहा है, उसको प्रोसेस किया जा रहा है। The mind is a general purpose. अब इसका जो माइंड है, माइंड में जो है ना वो जनरल पर्पस यानी कि जो बेसिक चीज़ें हैं ना वो इन्वॉल्व होती। सिंबल प्रोसेसिंग सिस्टम, तो इसका क्या है, ये एक तरह का प्रोसेसिंग सिस्टम है, ठीक है। हमारा माइंड जो है वो एक तरह का प्रोसेसिंग सिस्टम है। जिस तरह से कंप्यूटर का आपने प्रोसेसिंग सिस्टम देखा होगा कि हर चीज़ उसमें प्रोसेस हो रही होती है, ठीक है। हर डाटा, हर चीज़, जो भी चीज़ होती है कंप्यूटर की रिलेटेड, वो उसमें जो है ना वो प्रोसेस हो रही होती है। इसी तरह से हमारे जो ह्यूमंस हैं, हम हम लोग जो हैं उनके ब्रेन को प्रोसेसिंग कहा गया है, उनके माइंड को प्रोसेसिंग सिस्टम कहा गया है, ठीक है, क्योंकि उसमें हर चीज़, हर जर्नल, हर स्पेसिफिक, हर इम्पॉर्टेंट, कॉमन, हर चीज़ जो है वो स्टोर की हुई होती है।
अब नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ नीचे आएँ तो आप देखेंगे line second language learning is viewed as acquisition of a complex cognitive skill. अब सेकेंड लैंग्वेज की जो लर्निंग है, जो हम सीख रहे हैं बेसिकली, वो कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, वो ईजी नहीं है, वो कॉम्प्लेक्स है Cognitive स्किल। ये एक तरह की स्किल है कि अगर किसी में ये स्किल और एबिलिटी है तो वो इस सेकेंड लैंग्वेज को ईजीली और जो है ना वो लेस एफर्ट के साथ सीख सकेगा। लेकिन अगर उसके पास स्किल्स या एबिलिटी नहीं है, उसका माइंड इतना शार्प नहीं है, Cognitive स्किल, अगर उसके पास Cognitive स्किल नहीं है, Cognitive मीन्स कि माइंड की स्किल्स अगर आपके पास नहीं है, तो आपके लिए ये जो है वो कॉम्प्लेक्स हो सकती है सेकेंड लैंग्वेज लर्न करना। अब नेक्स्ट लाइन अगर आप देखें, to learn a second language is to learn a skill. तो आपको ये कह दिया है कि सेकेंड लैंग्वेज लर्न करने के लिए आपको स्किल को लर्न करने की ज़रूरत है। स्किल कौन सी? सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग को सीखने की स्किल, ठीक है। अब स्किल्स, हमने स्किल्स के ऊपर बात की थी। अगर आप किसी लैंग्वेज को सीखना चाहते हो, फॉर एग्जांपल आप जो है वो English को सीखना चाहते हो, ठीक है, या आप पंजाबी को सीखना चाहते हो, ठीक है, तो आप क्या करोगे, उसमें अपना इंटरेस्ट बिल्ड करोगे, आप जो है वो उसमें इंटरेस्ट लेना शुरू करोगे, ठीक है। इंटरेस्ट जो होता है वो हर चीज़ में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप उसको कभी भी सीख नहीं पाओगे। इसीलिए आपने सबसे पहला काम अपना इंटरेस्ट का करना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको कोई बंदा जो है, किसी ने आपको जो है ना मोटिवेट किया है कि आप English लैंग्वेज सीखो या आप, अ, जो है पंजाबी लैंग्वेज सीखो, या आप किसी से इंस्पायर होके ये कर रहे हो, तो वो, वो बंदा आपके लिए मोटिवेशन होगा बेसिकली, ठीक है। अगर आप किसी से इंस्पायर होके भी लैंग्वेज को सीखना चाह रहे हो तो इन स्किल्स का जो है ना वो अलग कॉन्सेप्ट है। खैर, ठीक है, आपने लैंग्वेज को सीखने के लिए सबसे पहले स्किल्स को लर्न करना है, because various aspects of the task must be practised, क्योंकि इसमें जो है आपकी प्रैक्टिस मैटर करती है, ठीक है। आप अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, फ्लुएंट बनाने के लिए कि एक चीज़ में आप बहुत अच्छे हो, ठीक है, आपने अपनी स्किल को बेहतर बनाना है, ठीक है, आपने प्रैक्टिस करनी है ताकि आपकी जो वो लैंग्वेज है, जो आपकी परफॉर्मेंस है, वो बेहतरीन हो सके। आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इन शॉर्ट कि इस सारे जो पैराग्राफ का मतलब है, मैकलाफलिन मॉडल का मतलब है कि आपने प्रैक्टिस करनी है, आपका फोकस प्रैक्टिस के ऊपर है, लैंग्वेज लर्निंग के ऊपर है, ठीक है। फिर मैंने आपको पॉइंट एक बताया कि लैंग्वेज, सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग जो है वो कॉम्प्लेक्स Cognitive स्किल है। इसके लिए वो आपको कह रहे हैं कि जब आपने सेकेंड लैंग्वेज को लर्न करना है तो आपने स्किल को लर्न करना है, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस की जाती है ताकि आप फ्लुएंट हो सको अपने परफॉर्मेंस में, आपने जो लैंग्वेज सीखी है आप उसमें बेहतर परफॉर्म कर सको।
ठीक है। तो इसकी आपने स्किल की बात की, आपने जो है वो फोकस बताया कि किसके ऊपर है, ठीक है। आपने मॉडल का बताया कि मॉडल क्या किसके बारे में है, लैंग्वेज लर्निंग के बारे में है। उसके बाद अगर आप लास्ट पे आएँ तो फॉसिलाइजेशन के बारे में आपको बताया हुआ है। फॉसिलाइजेशन किसको कहते हैं? The process in which incorrect language becomes a habit and can not easily be corrected. तो क्या मतलब हुआ कि आप कुछ वर्ड्स को इनकरेक्ट यूज़ कर रहे होते हो और उनको हैबिट बना लेते हो, अपनी सेंटेंसेस में यूज़ करना, अपने डेली बेसिस पे यूज़ करना, उसको आप हैबिट बना लेते हो और फिर उसको करेक्ट भी नहीं करते क्योंकि वो आपके लिए टफ़ हो जाता है। जब आपकी एक चीज़ की हैबिट बन जाती है तो आपके लिए उसको ख़त्म करना, उसको चेंज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। फॉसिलाइजेशन भी यही है कि आप एक लैंग्वेज, अगर एक कोई वर्ड है इनकरेक्ट आप बोल रहे हो उसको, तो आपने उसको हैबिट बना लिया उस तरह से प्रोनाउंसिएशन उसकी करना या उसको जो है वो बोलना या लिखना, तो आपके लिए मुश्किल है कि उसको आप ठीक कर पाओ, ठीक है। इसी तरह से अगर हम लोग सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग की बात करें और हम पंजाबी सीख रहे हैं तो हम कोई वर्ड जो है वो गलत प्रोनाउंस कर रहे हैं, अब हमने उसको हैबिट बना ली, हमें लग रहा है कि वो बिल्कुल ठीक है या हम उसको करेक्ट नहीं करना चाह रहे। जिस तरह से मैंने आपको पॉइंट बताया था एक अपनी लेसन वीडियो में कि बच्चे जो हैं उन वो अपनी गलती को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते, वो उसको चेंज करने या इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं करते, बल्कि वो उस चीज़ को अपना हैबिट बना लेते हैं। यही मतलब सेम है कि आप उसको अपना हैबिट बना लेते हो और ईज़िली जो है वो उसको करेक्ट नहीं कर पाओगे कभी भी, ठीक है। उसके बाद सेकंड मॉडल की तरफ आते हैं, Anderson's active control of thought. अब इसमें क्या है, model is more wide ranging. अब इसकी वाइड रेंज है, बहुत बड़ी इसकी रेंज हमें देखने को मिलती है, ठीक है। And the terminology is different, और इसकी जो टर्मिनोलॉजी है वो डिफरेंट है, इसका जो मेथड है वो डिफरेंट है। But practice leading to automatization also play central role. तो जिस तरह से जो है मैकलॉफलिन का मॉडल में प्रैक्टिस पे मेन फोकस था, इसी तरह से एडरसन्स के मॉडल में भी प्रैक्टिस पे मेन फोकस है। जो सेंट्रल रोल है वो इसका भी प्रैक्टिस ही है, लेकिन इसका मेथड जो है वो डिफरेंट है, ठीक है। इट एनेबल्स डिक्लेरेटिव नॉलेज. अब डिक्लेरेटिव नॉलेज की बात की गई है। डिक्लेरेटिव नॉलेज क्या है? Is an awareness of understanding of facts and data. मतलब कि आप किस तरह से फैक्ट्स और डाटा को अंडरस्टैंड कर रहे हो, ठीक है, उसको हम डिक्लेरेटिव नॉलेज कहेंगे। जितनी भी नॉलेज है, जितना भी डाटा है, जितने भी फैक्ट है, उसको आप किस तरह से अंडरस्टैंड कर रहे हो, किस तरह से अवेयर हो रहे हो उसके बारे में, उसको डिक्लेरेटिव नॉलेज कहते हैं। अब तीन थ्री काइंड्स ऑफ मेमोरी यहाँ पे उसने एडरसन्स ने अपने मॉडल में डिस्कस की। सबसे पहले working model memory. Working memory क्या है? वर्क यानी कि मेमोरी का वर्क, किस तरह से आप मेमोरी को स्टोर कर रहे हो अपने माइंड में, शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। उसके बाद आता है declarative long term memory. Declarative long term memory क्या है? Add facts and memories Of past event that can be declared rather than performed. अब इसमें क्या है, जितने भी आपके पास्ट इवेंट की मेमोरीज़ हैं, जो फैक्ट्स हैं, जो डाटा है, जो इन्फॉर्मेशन है आपके माइंड में, उसको आप डिक्लेयर करते हो, यानी उसको आप डिफ़ाइन करते हो रेदर देन परफॉर्म। आप परफॉर्म पे फोकस नहीं करते, बल्कि आप जो है डिक्लेयर्ड पे जो है ना फोकस करते हो। आप डेफिनेशंस या उसकी इंफॉर्मेशन या पास्ट इवेंट को डिफ़ाइन करने पे फोकस करते हो, ठीक है। या फॉर एग्जांपल आप कोई भी चीज़ का एक्सपीरियंस कर रहे हो, ठीक है, आप जो है वो ज़ू गए हो और आपने वहाँ का एक्सपीरियंस किया है, तो आपका जो एक्सपीरियंस था, आपका जो पास्ट इवेंट की मेमोरी थी, जो इन्फॉर्मेशन आपने कलेक्ट की, जो आपने ऑब्जर्वेशन की वहाँ पे जाके लोग किस तरह के थे, जानवर वहाँ पे किस तरह के थे, तो ये सारा आपका एक्सपीरियंस में आता है बेसिकली, ठीक है। आपकी परफॉर्मेंस नहीं हो रही है, आप एक्सपीरियंस कर रहे हो किसी चीज़ का, ठीक है। आप कोई चीज़ का जो है मेमोरी बना रहे हो, कोई पास्ट इवेंट को डिफ़ाइन कर रहे हो, फिर आप जो है वो डिफ़ाइन कर रहे हो, ठीक है। इसको डिक्लेरेटिव लॉन्ग टर्म मेमोरी कहेंगे कि ये लॉन्ग टर्म के लिए आपके माइंड में है। समटाइम्स ऐसा होता है आप अपने फ्रेंड्स के साथ गॉसिप कर रहे होते हो और आपको एक बात याद आ जाती है बहुत पुरानी अपने बचपन की, तो ये भी एक तरह का जो है ना वो पास्ट इवेंट को आप रिकॉल कर रहे होते हो, अपनी मेमोरी को डिफ़ाइन कर रहे होते हो, वो भी डिक्लेरेटिव नॉलेज में आता है हमारा, ठीक है। उसके बाद आते हैं सेकंड, हमारा जो थर्ड सॉरी मेमोरी थी वो है प्रोसीजरल लॉन्ग टर्म मेमोरी। अब एक होती है डिक्लेरेटिव और एक होती है प्रोसीजरल लॉन्ग टर्म मेमोरी। अब प्रोसीजरल क्या है वो देख लेते हैं, ठीक है। इन्वॉल्व इन द परफॉर्मेंस। अब जिस तरह से डिक्लेरेटिव उसका फोकस जो था वो परफॉर्मेंस पे नहीं था बल्कि डिफाइन पे था, डिक्लेयर्ड पे था, लेकिन जो प्रोसीजरल है उसका फोकस होता है परफॉर्मेंस के ऊपर with different actions and skills, ठीक है। आप जो चीज़ का एक्सपीरियंस कर रहे हो फिर आपने उसको परफॉर्म करना है, यानी कि आप सेकेंड लैंग्वेज को सीख रहे हो फिर आप जो है वो उसको परफॉर्म कर रहे हो डिफरेंट एक्शंस को यूज़ करते हुए, अपनी स्किल्स को यूज़ करते हुए, ठीक है। फॉर एग्जांपल किसी चीज़ का प्रोसीजर कि हाउ टू लर्न लैंग्वेज, किस तरह से लैंग्वेज को लर्न करना, उसका प्रोसीजर भी इसमें आता है, क्योंकि प्रोसीजरल लॉन्ग टर्म मेमोरी है तो इसमें नाम से ही जाहिर हो रहा है कि प्रोसीजर आ जाएगा आपकी लैंग्वेज लर्निंग का, कि किस तरह से आप लैंग्वेज को लर्न कर रहे हो, कौन सी परफॉर्मेंस को फिर आप अप्लाई कर रहे हो, कौन सी स्किल्स को आप अप्लाई कर रहे हो उसके ऊपर, ठीक है। आई होप कि यहाँ तक जो है वो आपको थ्री काइंड्स ऑफ मेमोरी जो है वो समझ में आ गई होंगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अपनी जो है ना वो उसके तरफ चलते हैं। Alderson model is a general cognitive model of skill acquisition. अब ये भी जो है वो जनरल Cognitive मॉडल है स्किल एक्विजिशन, इसमें भी स्किल्स मैटर करती हैं, ठीक है। उसके बाद है कि थ्री स्टेजेस का यहाँ पे डिस्कस किया उन्होंने, Cognitive स्टेज है, एसोसिएटिव स्टेज है, ऑटोनोमस स्टेज है, ठीक है। वन बाय वन करके जो है वो अब इसको डिस्कस कर लेते हैं कि इसका क्या मतलब है।
Cognitive स्टेज में क्या होता है, a description of the procedure is learned learned. तो इसमें क्या है, जो आप प्रोसीजर बनाया है आपने लैंग्वेज का, उसकी डिस्क्रिप्शन को लर्न करते हो, ठीक है। जो प्रोसीजर है उसकी डिस्क्रिप्शन को आप लर्न कर रहे हो, उसकी लर्निंग कर रहे हो। फॉर एग्जांपल माइंड में लर्न करना किसी चीज़ को, ठीक है। आप किसी भी, आप यानी कि सेकेंड लैंग्वेज सीख रहे हो, आपने उसको ऑब्ज़र्व किया, ठीक है, आपने देखा कि आ, आ, मतलब आप इंस्पायर हो किसी पर्सन से, ठीक है, उसकी लैंग्वेज का, English लैंग्वेज का एक्सेंट बहुत अच्छा है, वो वर्ड्स का प्रोनाउंस बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है, ठीक है, आप उनसे इंस्पायर हो गए हो, आपने कहा है कि भाई मैंने तो अब जो है ना वो English लैंग्वेज सीखनी है और इसकी तरह ना एक दिन जो है ना वो बोलनी है। तो जब आप इंस्पायर हुए, आपको मोटिवेशन मिली उसको देख के, आपने कहा कि भाई मैंने तो इसको अब सीख के रहना है, ठीक है। आपने उसके जो वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन थी, जिस तरह से वो वर्ड्स को प्रोनाउंस कर रहा है या कर रही है, तो आपने उसको अपने माइंड में स्टोर कर लिया, यानी कि आपने लर्निंग कर ली उस चीज़ की, ठीक है। तो इसी को Cognitive स्टेज कहते हैं। जो प्रोसीजर है उसको आप लर्न कर रहे हो, उसकी डिस्क्रिप्शन को आप लर्न कर रहे हो। सेकंड पे क्या है, associative stage, a method for performing the skill is worked out. अब इसमें क्या है, सबसे पहले हमने लर्न किया प्रोसीजर को, अपने माइंड में स्टोर किया यानी कि, ठीक है। एसोसिएटिव में क्या है, परफॉर्मिंग, जो हमने लर्निंग की थी लैंग्वेज की, English लैंग्वेज की इंस्पायर हो गए किसी से, उसको हमने अब परफॉर्म करना है। वो परफॉर्म हम किसी भी पर्सन के साथ कर सकते हैं, अपने घर वालों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, या फिर अपने अपने तौर पे ही, यानी कि हमने प्रैक्टिस करनी है उस चीज़ की, ठीक है। परफॉर्मेंस में आपकी प्रैक्टिस भी मैटर करती है। उसके बाद थर्ड पे क्या है, autonomous stage, the skills becomes more and more rapid and automatic. अब इसमें क्या है, इस स्टेज में आके आपने इतनी प्रैक्टिस कर लेनी है, इतनी परफॉर्मेंस कर लेनी है कि आप बिल्कुल जो है ना वो ऐसे हो गए कि आपने इतना इंस्पायर हुए, लर्निंग की, प्रैक्टिस की, परफॉर्मेंस दी, लोगों के साथ अकेले रूम में बैठ के आपने उसी टाइप की प्रोनाउंसिएशन बोलना शुरू की जिससे आप इंस्पायर हुए थे। इतनी ज़्यादा आपने प्रैक्टिस कर ली कि आप अब बिल्कुल करेक्ट हो गए हो, बिल्कुल ठीक हो गए हो और आप उससे उससे अच्छा बोलना शुरू हो गए हो, ठीक है, उस तरह की लैंग्वेज से अच्छा बोलना शुरू हो गए हो। तो इसको हम ऑटोनॉमस स्टेज कहेंगे कि आपने आपकी जो स्किल्स थी वो इस तरह की ऑटोमेटिक हो गई कि अगर आपको कोई भी ऐसे मतलब बोलने के लिए लाइंस दी जाएं तो आप इतने जो है ना वो स्पीडली वो जो है ना ऑटोमेटिकली आपके वर्ड्स वो है ना जो प्रोनाउंसिएशन अच्छे तरीके से निकलती है वो आपकी निकलना शुरू हो जाएगी, आप इतने अच्छे हो गए। तो इसी तरह से अगर हम सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग के ऊपर इसकी एग्जांपल फिट करें तो वो इस तरह से होगी कि हमने सेकेंड लैंग्वेज का जो प्रोसीजर था वो लर्न किया, ठीक है। अब वो लैंग्वेज हमने कौन सी एग्जांपल ले लेते हैं कोई लैंग्वेज की कि हमने जो है वो सीखनी है अरबिक, ठीक है। तो हमने उस सेकेंड लैंग्वेज को लर्न किया, फिर हमने परफॉर्म किया अरबिक लैंग्वेज को अपने फ्रेंड्स के साथ, अकेले बैठे हमने प्रैक्टिस की।
ठीक है। थर्ड पे हम इतने ज़्यादा अच्छे हो गए, इतनी हमें जो है ना वो ईज़िली जो है ना वो हमने अपनी स्किल्स को यूज़ किया, ठीक है, कि किस तरह से सेकंड लैंग्वेज को हमने बेसिकली अपने माइंड में या स्टोर करना है और किस तरह से हमने अच्छे बनना है उस लैंग्वेज के लिए ना, तो हम इतने अच्छे बन गए कि हम ऑटोमेटिकली जो है वो हर चीज़ के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो गए, ठीक है। इसको हम ऑटोमेनस स्टेज कहेंगे। इतना हमने एक्सीलेंट बन जाना है उस लैंग्वेज में कि हम ऑटोमेटिकली परफॉर्म करने लगे उस लैंग्वेज को, ठीक है। तो इसको हम ऑटोमेनस स्टेज कह सकते हैं, अ, कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं अपने लेसन नंबर 14 की तरफ, learning strategies and second language learning. अब इसमें क्या है, आपके पास जो है ना वो लर्निंग आ जाती है, स्ट्रैटेजीज़ आ जाती हैं कुछ, ठीक है, थ्योरीज आ जाती हैं, सेकेंड लैंग्वेज Acquisition डेवलपमेंट आ जाती है, फ्लुएंसी आ जाती है। तो ये सारे पॉइंट्स, ये सारे टॉपिक्स जो हैं वो ऑलरेडी आपको यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो हैं वो बेसिकली अपने कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं और आपको समझाने की मैं कोशिश करती हूँ। अब जो आपको फर्स्ट पैराग्राफ नज़र आ रहा होगा इस लेसन का, उसमें क्या है कि ऑलरेडी जो हम लोग प्रीवियस लेक्चर में बात क-, सॉरी लेसन में बात करके आए हैं स्टेजेस की, Cognitive, एसोसिएटिव और ऑटोमनस, उसकी यहाँ पे एग्जांपल्स जो है ना वो आपको और डीपली जाके एक्सप्लेन की हुई हैं, ठीक है। मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, अ, मुझे नहीं लगता कि मुझे अब यहाँ पे इस पैराग्राफ को पढ़ने की ज़रूरत है, आप उतना ही कर लो तो बहुत है, ठीक है, क्योंकि वो एक समझाने का ओवरव्यू ही दिया गया है, इसमें भी जो है ना वो वही बात हो रही है, एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको समझा रहे हैं। तो एनीवेज हम लोग जो है ना वो नेक्स्ट अपने आते हैं पैराग्राफ की तरफ, ठीक है। अब इस पैराग्राफ में क्या कहा जा रहा है कि कुछ रूल्स की बात की गई है बेसिकली। अगर आप ये फर्स्ट लाइन पढ़ें, contemporary second language learner theorist disagree with Alderson's implied position. जो थ्योरिस्ट थे उन्होंने डिसएग्री किया था एडरसन से, ठीक है, that second language grammar is initially learned through conscious study and application of explicit rules. अब इसने क्यों डिसएग्री किया था, क्योंकि उनका कहना ये था, उनका मानना ये था कि कुछ चीज़ें हम कॉन्शियसली जो है वो सीखते हैं, यानी कि हम अवेयर होते हैं उस चीज़ से, हमारे माइंड में जो स्टोर होती हैं, हमारे माइंड में जो आ रही होती है इन्फॉर्मेशन, हम उससे सीखते हैं, और कुछ हम अनकॉन्शियसली सीखते हैं, यानी कि जिस चीज़ से हमें, जिस इन्फॉर्मेशन का हमें अवेयरनेस भी नहीं होती, हम कुछ चीज़ें, कुछ लैंग्वेज जो है वो हम उस तरह से सीखते हैं। कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली हम जो है वो दोनों तरह से जो है वो लैंग्वेज को सीखते हैं। तो ये जो है वो, अ, थ्योरिस्ट का कहना था, इसी वजह से एडरसन्स को उन्होंने डिसएग्री किया ठीक है, इस पैराग्राफ में यही समझाने की आपको जो है वो कोशिश की गई हुई है। अब डिक्लेरेटिव नॉलेज अगेन आ गया, आपने इसको बता देना है यहाँ पे, ठीक हो गया। उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं, Learning Strategies की तीन कैटेगरीज आती हैं, ठीक है, मेटाकॉग्निशन स्ट्रेटजी, Cognitive स्ट्रेटजीज़ और Social एंड अफेक्टिव स्ट्रेटजीज़। अब मेटाकॉग्निशन में क्या आता है, आपकी सिलेक्शन आती है कि किस तरह से आप अटेंशन दे रहे हो उस लैंग्वेज पे, किस तरह से प्लान कर रहे हो, किस तरह से मोनिटरिंग कर रहे हो, किस तरह से एवेल्यूएशन कर रहे हो। जो आपका स्टेप वन होता है ना बेसिकली लैंग्वेज को सीखने का, लर्निंग का, वो इसमें आता है। आपकी अटेंशन, आपकी प्लानिंग, आपकी मोनिटरिंग, आपकी एवेल्यूएशन। तो ये आपने एज इट इज़ याद करना है। Cognitive स्ट्रेटजीज़ में क्या आती है, आपकी रिहर्सल आती है, ऑर्गेनाइजेशन आती है, इन्फ्रेंसिंग आती है, समराइजिंग आती है, डिडक्टिंग आती है, इमेजरी आती है, ट्रांसफ़र आती है, एलेबरेशन आती है। तो ये आपने इसी तरह याद करने हैं। थर्ड पे क्या है, Social और अफेक्टिव स्ट्रेटजीज़। इसमें क्या है, कोऑपरेशन है, क्वेश्चनिंग है for clarification and self talk. तो इसमें हमारा जो है वो क्वेश्चनिंग भी आती है और सेल्फ टॉक, अपने आप से बात करना भी इसमें जो है वो ऐड किया हुआ है। उसके बाद जनरल बेनिफिट्स हैं of applying Cognitive theory to second language acquisition. तो यहाँ पे वही बात है, वही चीज़ें इन पॉइंट्स में रिपीट की जाएंगी। Learning is an active and dynamic process. Learning जो है वो एक्टिव और डायनामिक प्रोसेस है in which individuals make use of a variety of information and strategy modes of processing. जिसमें जो इंडिविजुअल्स हैं, जो सीख रहा है सेकेंड लैंग्वेज को, वो यूज़ करता है वैरायटी ऑफ इंफॉर्मेशन को, स्ट्रैटेजीज़ को प्रोसेसिंग करने के लिए, ठीक है। Language is a complex cognitive skill. जिस तरह से मैंने आपको पहले बताया कि लैंग्वेज सीखना, सेकंड लैंग्वेज सीखना आसान नहीं है, कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि इसमें जो है वो Cognitive स्किल्स को यूज़ करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि कौन सी स्किल्स को आपने यूज़ करना है। How information is store and learn, किस तरह से इंफॉर्मेशन को स्टोर करना है और लर्न करना है। थर्ड क्या है, learning a language entails a stage wise progression from initial awareness. तो इसमें भी हमारी जो है वो लर्निंग आ जाती है बेसिकली लैंग्वेज की, ठीक है, प्रोसेस आ जाती है, इन्फॉर्मेशन किस तरह से हम मैनिपुलेट करते हैं। लैंग्वेज स्ट्रेटजीज़ आती हैं लास्ट पे हमारे पास, ठीक है, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप इस पॉइंट में उसका जो है वो ओवरव्यू दे सकते हो। उसके बाद आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है, Alderson's active control of thought and fluency develop in second language acquisition. अब टॉवल एंड हॉकिंस ने रिजेक्ट किया था एडरसन्स के मॉडल को। अब ऊपर हमने एक ऑलरेडी नाम डिस्कस किया था, um, हम ऊपर जाके देखते हैं ताकि मैं आपको बता सकूं कि किसने जो है वो रिजेक्ट किया था।
थ्योरिस्ट थे जिन्होंने डिसएग्री किया था एडरसन के मॉडल से, ठीक है। और उन्होंने क्या कहा था, कॉन्शियस और अनकॉन्शियसली दोनों स्टेट से हम जो है वो लैंग्वेज को लर्न कर सकते हैं, ठीक है। अब आपने ये चीज़ याद रखनी है। अब दूसरी हम टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं कि टॉवल एंड हॉकिंस ने भी रिजेक्ट किया था एडरसन्स के मॉडल को, उसके आइडिया को, ठीक है। अब क्यों रिजेक्ट किया था, अब वो उनका कहना क्या था वो हम लोग देख, देख लेते हैं। वो क्या अपील करता है कि आप जो हो और ज़्यादा डीपली जाके हमें इंफॉर्मेशन देनी चाहिए ताकि जो चीज़ें उसने एडरसन ने अपने मॉडल में मिस की हैं, जो उसने बताना ज़रूरी नहीं समझा, हम उसको जान सकें, ठीक है। जो लैंग्वेज लर्निंग की उसने जो इन्फॉर्मेशन हमारे साथ डिस्कस की है कि इस तरह से आप लैंग्वेज को लर्न कर सकते हो, उसने जो चीज़ें मिस की हैं वो हमें बतानी चाहिए ताकि हमें डीप इंफॉर्मेशन दे सके कोई चीज़ के बारे में, ताकि हम उस पर जो है वो फोकस कर सकें और उसको ईज़िली लर्न कर सकें। तो ये टॉवल एंड हॉकन ने इस वजह से जो है ना वो रिजेक्ट किया था एडरसन के मॉडल को। I hope कि यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। मैंने जो है आपको कंसेप्ट दिया है, ठीक है। आपने कंसेप्ट सुनने के बाद यहाँ से जो है वो English में भी रीड आउट कर लेना है ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो सके, ठीक है। अगर कुछ भी समझ नहीं आती आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर सकते हो। लेसन नंबर 15 की तरफ आते हैं, theories of second language processing and connectionism. अब इसमें क्या है, थ्योरीज हैं सेकंड लैंग्वेज प्रोसेसिंग की और कनेक्शनिज्म है, ठीक है। तो वो वन बाय वन करके अब हम लोग जो हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आती हैं next two theories we are going to discuss focus on the factors controlling how second language learner process the linguistic input. हम डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरह से सेकंड लैंग्वेज लर्नर जो है वो एक्सपीरियंस करता है, प्रोसेस करता है अपने माइंड में, किस तरह से लैंग्वेज को स्टोर करता है, ठीक है। अब इसमें आती है प्रोसेबिलिटी और परसेप्चुअल लेसेंसी अप्रोच। प्रोसेबिलिटी थ्योरी क्या है, इसमें आपकी प्रोसेस आ जाएगा, ठीक है। It aims to clarify how learners require computational mechanism that operate on the linguistic knowledge they construct. अब इसमें आपका आ जाएगा कि किस तरह से आप लर्नर्स जो हो क्लैरिफाई कर रहे हो, किस तरह से आप जो है ना एक्वायर कर रहे हो लैंग्वेज को, किस तरह से आप कंप्यूटेशनल मैकेनिज्म्स को यूज़ कर रहे हो, एक्वायर कर रहे हो लैंग्वेज जो आपने कंस्ट्रक्ट की है, जो आपने माइंड में अपनी लैंग्वेज को प्रोसेस किया है, स्टोर किया है, उसको आप किस तरह से कंस्ट्रक्ट कर रहे हो बेसिकली, ठीक है। तो ये थ्योरी इस चीज़ के बारे में है, जो प्रोसेसिंग आपने की थी अपने माइंड में वो किस तरह से अब आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, उसको किस तरह से परफॉर्म करोगे आप।
It claims that we need both theory of grammar and a processing component to understand second language acquisition. अब ये क्या चीज़ क्लेम करता है? बोथ थ्योरी ऑफ ग्रामर, ठीक है, ग्रामर पे भी इसका जो है ना वो ज़रूरत होती है इसको, और प्रोसेसिंग कंपोनेंट की भी ज़रूरत होती है to understand second language acquisition. Second language acquisition को समझने के लिए इसको ग्रामर की भी ज़रूरत होती है और प्रोसेसिंग की भी ज़रूरत होती है। प्रोसेसिंग में आपकी स्किल्स भी आ जाती हैं, ठीक है, तो आपने स्किल्स की भी इसमें बात करनी है। सेकंड पे आते हैं, सेकंड हाइपोथेसिस है टीचएबिलिटी हाइपोथेसिस। अब टीचएबिलिटी हाइपोथेसिस क्या है? It is based on idea that instructions need to be geared to learner natural developmental stage to be more effective. यानी कि जो आपने टीच की थी स्टेजेस, जो आपको टीच करवाई गई थी, जो आपने सीखी थी स्टेजेस, जो लैंग्वेज को लर्न किया था, आप उसके को किस तरह से टीच किया, किस तरह से परफॉर्म कर रहे हो। यानी कि आपने जो ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स फॉलो किए, ठीक है, आपने किसी लैंग्वेज को इन डेप्थ जाके पढ़ा, आप उसके ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर पे फोकस करते हो, आप देखते हो कि किस तरह से आप लैंग्वेज को टीच कर रहे हो, किस तरह से सीख रहे हो उस स्टेजेस के बारे में। फर्स्ट स्टेज आपने ली, फिर सेकंड स्टेज आपने ली, फिर थर्ड स्टेज आपने देखी, ठीक है, किस तरह से लैंग्वेज को आप लर्न कर रहे हो। तो उस लर्नर जो है वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन से जो स्ट्रक्चर्स हैं वो यूज़ करता है, कौन से अपने माइंड में सेट करता है और फिर एक लैंग्वेज को जाके सीखता है। तो इसमें टीचएबिलिटी आ जाएगी, यानी कि आपकी टीचिंग आ जाएगी, किस तरह से आप टीच कर रहे हो एक लैंग्वेज को या किस तरह से आप सीख रहे हो एक लैंग्वेज को, ठीक है। तो इसमें आप लोगों ने इसकी बात कर लेनी, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स की बात कर लेनी है, ठीक है। अब आई होप कि ये टीचिंग हाइपोथेसिस जो है वो आपको क्लियर हो गया होगा। अब लास्ट लाइन देखो इस पैराग्राफ की। <clears throat> It lead him to develop teachability hypothesis in which he considers the pedagogical implications of a learnability or processability model. अब इसमें क्या है, पेडागॉजिकल में क्या इम्प्लीकेशन का क्या मतलब है कि आपके कॉन्सेप्ट, ठीक है, आपकी जो थ्योरी है उसका कॉन्सेप्ट जो रेलेवेंट है बेसिकली, आप जो स्टेजेस को यूज़ कर रहे हो, जिस तरह से आपको स्टेजेस के बारे में टीच किया गया है, उसको हम पेडागॉजिकल इम्प्लीकेशंस कहते हैं, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट हमें प्रोवाइड की गए हैं, जो स्टेजेस हमें प्रोवाइड की गई हैं कि इस इन स्टेजेस को फॉलो करके आप लैंग्वेज को सीख सकते हो, उसको पेडागॉजिकल इम्प्लीकेशन कहा गया है, ठीक है। किस तरह से आपने लर्निंग करनी है, किस तरह से आपने प्रोसेसिंग करनी है एक मॉडल की, या कोई लैंग्वेज अगर आप सीख रहे हो किस तरह से आपने उसकी लर्निंग करनी है, किस तरह से प्रोसेस करना है उसको अपने माइंड में।
उसके बाद इट प्रिडिक्ट्स। अब क्या प्रिडिक्ट है? Stages of acquisition can not be skipped through formal instructions. जो स्टेजेस हैं वो आपने स्किप नहीं करनी है। Instructions will be beneficial if it focus on structures. अब अगर आप इंस्ट्रक्शंस तब आपके लिए बेनिफिट आपको देंगी तब जब आप फोकस करोगे स्ट्रक्चर के ऊपर, ठीक, ठीक है, कि एक आपने स्टेज जो है वो अच्छे से परफॉर्म कर ली है, देख ली है, समझ ली है, वो आपको तब बेनिफिट देगी तब आ, जब आप उसके स्ट्रक्चर को इन डीप जाके जो है ना उस पर फोकस करोगे, ठीक है, उसको अप्लाई करने की कोशिश करोगे, उसको समझने की कोशिश करोगे और फिर जाके आप नेक्स्ट स्टेज की तरफ मूव करोगे। पहले एक स्टेज को अच्छे से करोगे, फिर दूसरे स्टेज को अच्छे से उस पर फोकस करोगे, उसके स्ट्रक्चर्स पे फोकस करोगे। आई होप कि यहाँ तक आपको जो है वो सारा क्लियर मैंने कर दिया होगा। उसके बाद आते हैं अपने नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ। The perceptual saliency approach argues that human beings perceive and organize information. Perceptual means perceive करना, ठीक है, लैंग्वेज को आपने परसीव किया, ह्यूमन बीइंग्स जो हैं वो परसीव करते हैं और फिर ऑर्गेनाइज करते हैं उस इंफॉर्मेशन को in a certain ways. Certain ways के को यूज़ करते हुए वो ऑर्गेनाइज करते हैं और परसीव करते हैं इंफॉर्मेशन को, and it is perceptual saliency of linguistic information. अब ये जो चीज़ है वो परसेप्चुअल साइलेंसी है कि सबसे पहले आपने परसीव किया लैंग्वेज को, उसके बाद जो आपने स्टोर की अपने माइंड में लैंग्वेज, उसको आपने ऑर्गेनाइज किया इन्फॉर्मेशन को in certain ways, certain ways को यूज़ करते हुए आपने उसको ऑर्गेनाइज किया, ठीक है। इस चीज़ को हम परसेप्चुअल साइलेंसी कहते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट आप देखें कि इसका जो फोकस है वो लर्निंग प्रोसेस के ऊपर है, इस तरह से हम लैंग्वेज को लर्न कर रहे हैं, ना कि इनेट लैंग्वेज के ऊपर। इनेट लैंग्वेज क्या, जो हमें ऑलरेडी जब हम पैदा हुए थे तो हमारे माइंड में जो स्टोर थी लैंग्वेज, जो हमें आइडिया था, जो ग्रामर का आइडिया था हमें, उसको इनेट लैंग्वेज कह रहे हैं। तो इसका फोकस इनेट लैंग्वेज पे नहीं है, जो ऑलरेडी हमारे माइंड में स्टोर है उस पे नहीं है, बल्कि हमारे लर्निंग प्रोसेस पे है। किस तरह से हम लैंग्वेज को लर्न कर रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं, प्रोसेसिंग कर रहे हैं अपने माइंड में, इस सारे प्रोसेशन के ऊपर, प्रोसेसिंग सिस्टम के ऊपर जो है वो उसका मेन फोकस है परसेप्चुअल साइलेंसी का। उसके बाद नेक्स्ट जो लाइन है वो भी इसी चीज़ को इंडिकेट कर रही है, परसीव किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है इन्फॉर्मेशन में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम अपने जो है वो प्रिंसिपल्स आपको बताए हुए हैं जिनको आपने फॉलो करना है, ठीक है। Pay attention to the end of words, ठीक है। Linguistic elements encode relation between words, avoid exceptions, underlying semantic relation should be marked overtly और clearly, use of grammatical markers should mark semantic sentence. अब ये सारे जो प्रिंसिपल्स थे इनको आपने फॉलो करना है जब आप लैंग्वेज को लर्न कर रहे होगे, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं कनेक्शनिज्म की तरफ। कनेक्शनिज्म, अब कनेक्शनिज्म क्या है, ठीक है, इसको देख लेते हैं। रिलेटेड है ब्रेन के साथ, ठीक है, इसकी जो कनेक्शन है, इसका जो रिलेशन है वो ब्रेन के साथ है। कनेक्टेड ही, कनेक्शन है ना किसी चीज़ का, तो वो ब्रेन के साथ इसका जो है वो कनेक्शन बताया हुआ है। क्यों इसका रिलेशन बनाया हुआ है? क्योंकि इसमें जो है वो कनेक्शन बनाया जाता है बिटवीन आइटम्स, जो डिफरेंट आइटम्स हैं उनके दरमियान जो है उनके साथ कनेक्शन बनाया जाता है इस चीज़ का, ठीक है। कनेक्शनिज्म इसको कहा गया है, ठीक है, जो रिलेटेड है ब्रेन से। ब्रेन में हम जो चीज़ों का एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जो चीज़ों को स्टोर कर रहे हैं, उनको हम कनेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। उसके बाद फॉर एग्ज़ाम्पल आप यहाँ पे एग्जांपल जो है वो स्टिमुलाई और रिस्पॉन्स की दे सकते हो। अगर आपको कोई पेरेंट्स ने एक बात कही, आपने उसको जो है ना वो देखा, ठीक है, आपने उसको स्टोर किया अपने माइंड में, स्टिमुलाई किया यानी कि, ठीक है, उसके बाद आपने उसको जब स्टोर किया, आपने उसकी प्रोसेसिंग की, उसको ऑर्गेनाइज़ किया, ठीक है, उस इंफॉर्मेशन को, और फिर आपने रिस्पॉन्स किया, यानी कि आपने परफॉर्म किया उस चीज़ को, ठीक है, तो ये हमारे रिस्पॉन्स में आएगा। तो इसमें आप जो है वो स्टिमुलाई और रिस्पॉन्स की एग्जांपल भी दे सकते हो कि आपने जिस तरह से पहले माइंड में जो आइटम्स हैं उनको आपने जो है ना वो कनेक्ट किया एक दूसरे के साथ, उसके बाद आपने रिस्पॉन्स किया, अपना एक्सपीरियंस बताया कि किस तरह से आपने माइंड में जो है वो चीज़ें स्टोर की और किस तरह से आप परफॉर्म कर रहे हो आप, ठीक है। उसके बाद आता है आप अपनी लर्निंग को एक्सप्लेन कर रहे हो बेसिकली कि किस तरह से किन किन स्टेजेस को फॉलो करते हुए आप अपनी लर्निंग को जो है ना वो सीखते हो, किस तरह से लैंग्वेज को लर्न किया आपने, बेसिकली अपना एक्सपीरियंस जो है वो आप अपना शेयर कर रहे होते हो, ठीक है। अब इसको उन्होंने कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के साथ भी कंपेयर किया है कनेक्शनिज्म को, तो ये भी आपने याद रखना है कि इन्होंने यहाँ पे कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के साथ भी इस वर्ड को कनेक्शनिज्म को कंपेयर किया है। लेसन नंबर 16 की तरफ आते हैं, evaluation of cognitive approaches and functional perspectives. तो इसमें आपकी Cognitive अप्रोचेज़ आती हैं एंड फंक्शनल पर्सपेक्टिव्स आते हैं। तो इस लेसन में बेसिकली हम देखेंगे किस तरह से बाकी लोग जो हैं वो लर्निंग के बारे में क्या सोचते हैं, क्या उनकी थिंकिंग है, ठीक है। पहले आ जाता है द स्कोप ऑफ कॉग्निटिविस्ट। तो इसमें क्या है वो देख लेते हैं। कॉग्निटिविस्ट जो हैं वो हमें बताते हैं रिसर्च करके कि एक गुड चीज़ क्या है और बैड चीज़ क्या है, यानी कि गुड और बैड एस्पेक्ट्स के बारे में हमें कॉग्निटिविस्ट बताते हैं, ठीक है, रिसर्च करते हैं और फिर हमें अपने माइंड से रिलेटेड जो उनके माइंड में मटेरियल कलेक्ट होता है, जो इन्फॉर्मेशन वो कलेक्ट करते हैं, उसको वो रिसर्च कर रहे होते हैं बेसिकली। यानी कि आपने देखा होगा किसी लैंग्वेज की रिसर्च की जा रही है कि कितने लोग जो हैं वो लैंग्वेज को सीख रहे हैं। तो जो कॉग्निटिविस्ट्स हैं वो हमें रिसर्च करके बताएंगे कि कितने लोग जो हैं वो हमारे यहाँ पे पाकिस्तान में English लैंग्वेज को सीख रहे हैं, कोई भी लैंग्वेज जो है वो सीख रहे हैं। तो हमें रिसर्च करके बता रहे हैं कि इसके गुड एस्पेक्ट्स ये हैं और बैड एस्पेक्ट्स ये हैं, ठीक है। अब देखें, some cognitivist specially focus the processing mechanism. अब कुछ जो कॉग्निटिविस्ट होते हैं उनका फोकस प्रोसेसिंग के ऊपर होता है कि किस तरह से सेकंड लैंग्वेज लर्नर्स जो हैं वो डेवलप करते हैं अपनी लैंग्वेज को, किस तरह से सेकंड लैंग्वेज को सीखते हैं। तो उनका मेन फोकस जो है वो इस चीज़ के ऊपर होता है, ठीक है। कॉग्निटिविस्ट जो हैं वो इन शॉर्ट हमें बता रहे होते हैं कॉन्शियस स्टेट के बारे में कि किस तरह से हम जो है अपनी कॉन्शियस जो मटेरियल है, जो इन्फॉर्मेशन है, उसको किस तरह से यूज़ करना है अपनी लाइफ में और किस तरह से रीज़न्स जो हैं उनको यूज़ करना है हमने अपनी लाइफ में, उनके बारे में हमें गाइड कर रहा होता है कॉग्निटिविस्ट अपनी रिसर्च करके, ठीक है बेसिकली। तो यहाँ पे आपको आई थिंक कॉग्निटिविस्ट का क्लियर हो गया होगा कि कौन जो हैं ये होते हैं और इनका स्कोप भी यही है कि ये हमें रिसर्च करके बता रहे होते हैं सेकंड लैंग्वेज के बारे में या सेकंड लैंग्वेज लर्नर्स के बारे में। तो यहाँ पे ये भी लिखा है कि सम कॉग्निटिविस्ट जो हैं उनका फोकस होता है प्रोसेसिंग के ऊपर और किस तरह से सेकंड लैंग्वेज लर्नर्स जो हैं वो डेवलप करते हैं अपनी लैंग्वेज को। उसके बाद यहाँ पे जो है ना प्रॉपर्टी थ्योरी और ट्रांजिशन थ्योरी के बारे में आपको बताया। ट्रांजिशन थ्योरी मैं ऑलरेडी आपको एक लेक्चर में बता चुकी हूँ। तो प्रॉपर्टी थ्योरी सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर मैं आपको ट्रांजिशन थ्योरी का ओवरव्यू देती हूँ। प्रॉपर्टी थ्योरी क्या है? प्रॉपर्टीज़ की स्टडी की जाती है, लैंग्वेज की प्रॉपर्टीज़ की स्टडी की जाती है, उसका मीनिंग देखा जाता है, उसका ईच एंड एवरीथिंग लैंग्वेज का देखा जाता है प्रॉपर्टी थ्योरी में, यानी कि उसकी प्रॉपर्टीज़ देखी जा रही हैं बेसिकली। लैंग्वेज जो है वो क्या एक्सप्रेशन शो कर रहा है, हमें क्या बताना चाह रही है, हम लैंग्वेज के थ्रू किस तरह से एक बात को है जो अंडरस्टैंड कर रहे हैं, उसके एक्सप्रेशंस को शो करके हमें क्या चीज़ जो है वो शो हो रही है। तो इसको हम प्रॉपर्टी थ्योरी कहते हैं, जिसमें हम हम प्रॉपर्टीज़ ऑफ लैंग्वेज की स्टडी कर रहे होते हैं बेसिकली। उसके बाद यहाँ पे ट्रांजिशन थ्योरी है, किस तरह से हम एक लैंग्वेज को ट्रांजिट करके, चेंज करके, ट्रांसफ़र करके दूसरी लैंग्वेज में शिफ्ट कर रहे हैं, उसको हम ट्रांजिशन थ्योरी कहते हैं। तो they believe that they also need a property theory. वो बिलीव कर रहे हैं कि हमें ज़रूरत है, हमें नीड है प्रॉपर्टी थ्योरी की, जिसमें हम प्रॉपर्टीज़ देखें, उसकी स्टडी करें लैंग्वेज की, ठीक है। To understand the linguistic system, understand करने के लिए लैंग्वेज का जो सिस्टम है उसके लिए हमें ज़रूरी है, हमें ज़रूरत है प्रॉपर्टी थ्योरी को अंडरस्टैंड करने की, which will complement their transition theory. ये हमारे लिए हेल्पफुल रहेगी जब हम ट्रांजिशन थ्योरी की तरफ जा रहे होंगे, जब हम सेकंड लैंग्वेज को लर्न, फर्स्ट लैंग्वेज से सेकंड लैंग्वेज की तरफ जा रहे होंगे, तो उसके लिए हमें हेल्प आउट करेगी प्रॉपर्टी थ्योरी, ठीक है। तो यहाँ पे इस लाइन का मतलब ये आपको बताने की कोशिश की जा रही है।
बेसिकली इस सारे पैराग्राफ में आपको कॉग्निटिविस्ट मिलेंगे डिफरेंट, जो अपने अकॉर्डिंग आपको बताना चाह रहे हैं कि उनका फोकस किसके ऊपर है, वो लर्निंग के ऊपर फोकस कर रहे हैं या फिर जो है ना प्रोसेसिंग के ऊपर फोकस कर रहे हैं या फिर किस चीज़ के ऊपर उनका जो है ना वो फोकस है, ठीक है। तो आप अगेन एंड अगेन जो चीज़ें आपको आती हैं आप वो भी इसमें ऐड कर दोगे तो दैट इज़ इनफ, ठीक है। इसमें से जो इजी लाइंस हैं आप लोगों ने वो कलेक्ट करके ना अपने नोट्स बना लेना उस चीज़ के, ठीक है। जो लंबी लंबी लाइनें हैं, डिफ़िकल्ट लग रहे हैं आपको वर्ड्स, उसको आपने ऐड नहीं करना। अब इस तरह से cognitivist primarily investigate development of processing in second language learners. अब ये ईजी लाइन है, आपको ईजिली समझ आ सकती है आई थिंक, ठीक है। अब this goal is much enriched by cognitive studies, ठीक है, ये आपको लाइन समझ में आ सकती है। Both methodologies have their advantages and disadvantages. जितने भी मेथड्स हैं लैंग्वेज लर्निंग के उसके एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ एडवांटेजेस जो हैं मॉडल्स के वो बताए हुए हैं। They are neutrally inspired, they incorporate distributed representation and control of information, they are data driven with prototypical representation, they show graceful degradation as do humans with language disorders, they are models of learning and acquisition rather than static description. तो ये आपको एडवांटेजेस जो हैं वो आपके साथ शेयर किए हुए हैं, ये आप लोगों ने यहाँ से जो है ना वो रीड कर लेने हैं। अब जो फंक्शनल पर्सपेक्टिव है सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग का, पर्सपेक्टिव मीन्स कि फंक्शनल नज़रिया, ठीक है, एक चीज़ के बारे में आप क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखते हो, क्या थिंकिंग रखते हो। तो फंक्शनल पर्सपेक्टिव क्या है कि उसका फोकस होता है कि स्टूडेंट्स खुद एक्सप्लोर करें लैंग्वेज को, उसकी नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करें, ठीक है, न्यू चीज़ों को फाइंड करें और फिर बाकी स्टूडेंट्स के साथ इंगेज करें, उस चीज़ को डिस्कस करें, ठीक है, उस लैंग्वेज को डिस्कस करें, आपस में डिस्कशन करें, ठीक है। इसका जो मेन फोकस है वो इस चीज़ के ऊपर है फंक्शनल पर्सपेक्टिव का, कि आप एक लैंग्वेज अगर आप कोई चीज़ सीखना चाहते हो उसको उसकी नई नई चीज़ों की एक्सप्लोर करो और फिर बाकी लोगों के साथ उसकी डिस्कशन करो, उस लैंग्वेज की डिस्कशन करो। इसका मेन फोकस इस चीज़ के ऊपर। आई होप कि यहाँ तक आपको सारा जो है वो क्लियर मैंने कर दिया होगा। लेसन नंबर 17 की तरफ चलते हैं, cognitive, textual, social orientations and functionalism. अब इसमें क्या है, cognitive orientation can be exemplified by the work of Solban that proposed the existence of basic child grammar in which child construct their own form function relationship to reflect a child's eye View of the world. अब जिस तरह से मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि Cognitive ओरिएंटेशन थ्योरी जो है वो बेसिकली माइंड से रिलेटेड होती है। किस तरह से हम लैंग्वेज को अपने माइंड में स्टोर कर रहे हैं, किस तरह से हम माइंड में प्रोसेसिंग कर रहे हैं लैंग्वेज की, किस तरह से ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इंफॉर्मेशन को, फिर एक लैंग्वेज को परफॉर्म कर रहे हैं, इसको हम Cognitive थ्योरी कहते हैं, जिसमें हमारा स्टिमुलाई और रिस्पॉन्स भी आता है। ठीक है, हमारे पेरेंट्स जो हैं हमारे साथ एक वर्ड बोल रहे हैं, फिर उसके रिस्पॉन्स में हम उसको जज कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं उस वर्ड को, हैबिट बना ली हमने उस वर्ड को बोलने की, उसके बाद हम परफॉर्म कर रहे हैं, रिस्पॉन्स कर रहे हैं उस चीज़ का, उस स्टिमुलाई का हम रिस्पॉन्स कर रहे हैं। तो ये Cognitive थ्योरी है जो हमारे माइंड से रिलेटेड है। अब इसमें क्या कहा जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो अपने तौर पे अपने फंक्शंस बनाते हैं, ठीक है, अपने तरीके से जो है वो फंक्शंस बनाते हैं और फिर उसको यूज़ करते हैं। Children construct their own form function, अपने तरीके से अपने, अ, जो है ना थिंकिंग के अकॉर्डिंग वो एक, अ, फंक्शन बनाते हैं और फिर अपना जैसे जिस तरह से उनका आई व्यू, जिस तरह से उनकी जो है ना एक थिंकिंग, जिस तरह से एक चीज़ है पड़ी हुई, ठीक है, मेरे सामने जैसे बॉक्स है कोई, तो ज्वेलरी बॉक्स है फॉर एग्जांपल, तो मैं वो ज्वेलरी बॉक्स जो है वो अपने तरीके से उसको जो है ना वो अपने माइंड में लेकर जाऊंगी, उसके बाद उसको फंक्शंस को कंस्ट्रक्ट करूँगी अपने अकॉर्डिंग और फिर उसको परफॉर्म करूँगी। तो अपने, अ, माइंड के अकॉर्डिंग, अपने जो आँखें हैं उसके अकॉर्डिंग उसको देखना, उसको ऑब्ज़र्व करना, तो इसको हम जो है वो कॉग्निटिविज्म भी कह सकते हैं कि हम माइंड में उसको स्टोर कर रहे हैं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग उसको थिंकिंग कर रहे हैं उसके बारे में। तो पहले में Cognitive ओरिएंटेशन में आपकी Cognitive थ्योरी आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद है Textual ओरिएंटेशन। Textual ओरिएंटेशन क्या है कि किस तरह से एक टेक्स्ट है उसको आप देख रहे हो, किस तरह से उसको समझ रहे हो, ठीक है, किस तरह से ईच एंड एवरीथिंग, उसकी वोकेबलरी, उसकी ग्रामर, क्लॉजेज, सेंटेंसेस, जितनी भी चीज़ें उस टेक्स्ट में होती हैं, ठीक है, सेंटेंसेस होते हैं, क्लॉजेज होती है, वोकेबलरी होती है, ग्रामर होती है, डिफरेंट चीज़ें जो है वो आपको टेक्स्ट में मिल जाती हैं। आप उसको किस तरह से देखते हो, किस तरह से उसको अंडरस्टैंड करते हो, उसको हम Textual ओरिएंटेशन कहते हैं। अब क्या है फंक्शनलिस्ट रिसर्च। फंक्शनलिस्ट जो हैं वो रिसर्च करते हैं Social ओरिएंटेशन के बारे में, जिनका इंटरेस्ट होता है relationship the development of child formal language. जो चाइल्ड की फॉर्मल लैंग्वेज की डेवलपमेंट है उसकी तरफ उनका फोकस होता है, और aspects of their social world, जो वर्ल्ड के Social वर्ल्ड के एस्पेक्ट्स हैं उनकी तरफ उनका इंटरेस्ट होता है। इंटरेस्ट किस पे होता है? Development of child formal language, जो वो फॉर्मल लैंग्वेज सिस्टम को डेवलप कर रहे हैं या फिर सीख रहे हैं चाइल्ड, वो उसके ऊपर उनका इंटरेस्ट होता है, या फिर aspects of their social world, aspects जो Social वर्ल्ड के होते हैं उसके ऊपर उनका मेन फोकस होता है।
The functional approaches pay attention respectively to the relationships between uh, grammatical development and prototype events between grammar, pragmatics and text organization and between grammar and the social world. अब फंक्शनल अप्रोच क्या है कि आपके इसमें सारे फंक्शंस आ जाते हैं। आप जो टेक्स्ट रीड कर रहे हो उसमें आपकी ग्रामर आती है, आपकी पैराग्मेटिक्स आती है, ठीक है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन आती है कि किस तरह से एक ग्रामर है उसको आप जो है ना वो ऑब्ज़र्व कर रहे हो, किस तरह से आप देख रहे हो कि कौन से टेक्स्ट में, कौन से सेंटेंस में कौन सा सब्जेक्ट लिखा हुआ है, कहाँ पे वर्ब लिखा हुआ है, कहाँ पे ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, उसको आप ऑब्जर्व ऑब्जर्व कर रहे हो, ठीक है, उसको आप देख रहे हो और इसको सीख के, उसको ऑब्जर्व करके, उसको अंडरस्टैंड करके उसको आप सीखते हो और अपनी लैंग्वेज जो है उसमें उसको यूज़ करके आप अपनी लैंग्वेज को डेवलप करते हो, ठीक है। आप अपने Social वर्ल्ड को देख के, आप अपने Social एस्पेक्ट्स को देख के अपनी लैंग्वेज को डेवलप करते हो, इसको हम फंक्शनल अप्रोच कहते हैं। अब यहाँ पे जो है वो इंटर लैंग्वेज का भी जो है ना वो डिफ़ाइन किया है। इंटर लैंग्वेज क्या कि आपकी एक लैंग्वेज है उर्दू और आपने उसको अपनी सेकंड लैंग्वेज जो आप सीख रहे हो, आपने उर्दू वर्ड्स को ही अपनी सेकंड लैंग्वेज जो आप लर्न कर रहे हो उसमें आपने उर्दू के वर्ड्स जो है ना वो ऐड कर दिए हैं, यानी कि एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में आपने लिंक कर दिया है, उसमें ऐड कर दिया, ठीक है। उसको हम इंटर लैंग्वेज कहते हैं, जिसकी वजह से हमें बहुत से जो है ना वो डिफ़िकल्टीज़ फेस करनी पड़ती हैं। हम इजीली जो है वो लर्न नहीं कर सकते हैं सेकेंड लैंग्वेज को। जब तक हम अपनी फ़र्स्ट लैंग्वेज को प्रॉपर तरीके से अलग नहीं करेंगे सेकेंड लैंग्वेज से, तब तक हम उसको अच्छे से सीख नहीं पाएंगे। तो I hope कि यहाँ से जो मोटी मोटी चीज़ें थी, जो मेन मेन चीज़ें थी, वो मैंने सारी आपके साथ डिस्कस कर दी हैं, ठीक है। जो कुछ रह जाएगा वो आपने ख़ुद से रीड करने की कोशिश करनी है, क्योंकि मैंने आपको सिर्फ ओवरव्यू दिया है कि चैप्टर जो है वो किस बारे में है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, किस किस जो है ना एक नई पॉइंट का ज़िक्र किया है, तो वो मैंने आपको डिफ़ाइन किया है, ताकि कोई जो पुरानी चीज़ है वो ऑलरेडी आपको आती है, ठीक है। अगर आप जिस तरह से मैंने आपको बताया Cognitive ओरिएंटेशन, अगर आप ये नाम पढ़ोगे तो आपने समझ जाना है कि भाई मैंने इसमें जो है ना वो कॉग्निशन थ्योरी को भी ऐड कर दूंगा तो मुझे जो है वो मार्क्स मिल जाने हैं, मैं उसका कंसेप्ट भी दे दूंगा तो मुझे मार्क्स मिल जाने हैं। तो आपने बस जो है ना इसको मेन मेन चीज़ें जो है वो रीड आउट कर लेनी है, मेरा कॉन्सेप्ट आपने, मेरी वीडियो आपने वॉच कर लेनी है, सुन लेनी है गौर से, आपका इंशाल्लाह जो है ना वो अच्छे मार्क्स अचीव कर सकोगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।